BigScreen में आपका स्वागत है। टीवी के सबसे विवादित शो bigg boss 15 में इस बार के वीकेंड के बारे में काफ़ी कुछ देखने को मिला। इस बार वीकेंड के वार एपिसोड में दो एलिमिनेशन हुए। शनिवार को पहले तो मिशा अय्यर को घर से बेघर कर दिया गया। उनके एलिमिनेट होते ही बॉयफ्रेंड Ieshaan Sehgaal को जोर का झटका लगा और वो फूट फूट कर रोने लगे। वहीं रविवार वीकेंड का वार एपिसोड में Salman Khan ने दूसरे एलिमिनेशन का ऐलान किया, जिसे सुनकर घर वालों को एक जबरदस्त शॉक लगा। सलमान ने घोषणा की कि ईशान को सबसे कम वोट मिले हैं और उनको इसी वजह से शो से बाहर जाना होगा। सलमान ने यह भी कहा कि ईशान अब अपने प्यार मिशा के पास जा सकते हैं। इस दौरान सलमान खान ने ताना मारते हुए कहा कि कैसे ईशान, मैंने आपको चेतावनी भी दी थी, आपको अपना सारा ध्यान ईमानदारी से गेम खेलने में लगाना चाहिए, ना कि मिशा के साथ समय बिताने में लगाना चाहिए। वहीं एपिसोड में सलमान ने ईशान से सवाल किया कि मिशा के घर से बाहर जाने के बाद उन्हें कैसा लग रहा है। फिर उन्होंने कहा कि उनकी गर्लफ्रेंड की वजह से वे एलिमिनेशन की कगार पर आ गए हैं। इतना ही नहीं, कई बार वार्निंग देने के बाद भी वे नहीं माने। सलमान ने ईशान को ताना मारते हुए कहा, रोमांस के बलबूते पर तो नहीं चलता ये शो, कई बार आपको समझाया भी गया लेकिन आप कुछ देर कर ही नहीं पाए। आपको बता दें कि ईशान अपनी bigg boss की जर्नी के दौरान मिशा के साथ अपने रोमांस के कारण खूब चर्चा में रहे। शो में मिले दोनों कंटेस्टेंट को एक हफ्ते में ही प्यार हो गया था और उन्हें अपने रिश्ते के लिए कई बार ट्रोल भी होना पड़ा। हफ्ते में हुए इन कंटेस्टेंट के बीच झगड़े। वीकेंड का वार में सलमान ने ईशान और प्रतीक सहजपाल के बीच हुए झगड़े के मुद्दे पर भी बात की। इसके अलावा सिम्बा नागपाल और umar riaz के बीच की लड़ाई को भी देखने को मिली। इस दौरान सलमान, नेहा भसीन और राकेश बापट बात करते हैं और उनसे सवाल करते हैं कि क्या वे किसी से कुछ पूछना चाहते हैं। इस पर राकेश शमिता से पूछते हैं कि क्या उसका और विशाल का रिश्ता रियल है। इस पर विशाल जवाब देते हैं कि ये असली है और मुझे उसकी परवाह है, मैंने उसे अपनी बहन के रूप में स्वीकार किया है। शमिता बात को बीच में काटती हैं और कहती हैं कि उन्होंने अभी विशाल के बारे में कोई राय नहीं बनाई। इस बीच घर में एकता कपूर और सुरभि चंदाना की एंट्री होती है। हर कोई खुश हो जाता है और एकता का स्वागत करता है। karan kundra और शमिता उन्हें गले लगाते हैं और बधाई देते हैं। फिर सुरभि और एकता सभी को एक मजेदार टास्क देते हैं। इसके बाद bigg boss के एलिमिनेशन का ऐलान किया जाता है। तो गाइस, क्या कहना है आपको bigg boss 15 के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें।